हेलो डियर स्टूडेंट, तो आज स्टार्ट करते हैं हम लोग लेक्चर होमवर्क क्वेश्चन के साथ। तो यहाँ पे मैंने तुम लोगों को ये क्वेश्चन दिया था, y की power one upon m plus y की power minus one upon m is equal to two x, then find the value of x square minus one y two plus x y one, जहाँ पे वाई वन सिंगल डेरिवेटिव है d y upon d x and y two is double derivative d two y upon d x square. तो देखो ये जो y की पावर वन अपॉन एम है, इसको अगर मान लो तुम t मान लेते हो, y की पावर वन अपॉन एम को ऐसे ही इस इक्वेशन को सिंपल बनाने के लिए t मान लो, लेट y की power one upon m is equal to t। तो ये इक्वेशन देखो क्या लिखी हुई दिखेगी हम लोगों को, t plus one upon t is equal to two x. तो ये t में क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो जाएगी। तो t में क्वाड्रेटिक इक्वेशन ये किस तरीके से हो जाएगी, t square plus one upon t is equal to two x t. अब इसको यहाँ इधर मल्टीप्लाई कर दो तो ये क्या हो जाएगा, टी स्क्वायर, कुछ गड़बड़ हो गई यहाँ पे, ये टी मल्टीप्लाई नहीं होगा क्योंकि हम लोगों ने डिवाइड में लिखा हुआ है। ओके, तो ये टू एक्स है, अब ये टी उधर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो टू एक्स टी हो जाएगा, मतलब यहाँ पे हम लिख सकते हैं minus two x t plus one is equal to zero. Okay, तो ये इक्वेशन हम लोगों की यहाँ पर बनकर आई है। अब देखो हम लोग फॉर्मूला जानते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करने का, तो वहाँ से हम लोग टी की वैल्यू निकाल सकते हैं। वो कितना होता है, माइनस बी, तो माइनस बी यहाँ पे माइनस टू एक्स है, तो ये कितना हो जाएगा, two x plus minus under root b square, b square का मतलब फोर, टू एक्स का स्क्वायर मतलब four x square minus four a c one one upon two a. Okay, तो ऊपर वाले अंडर रूट वाले पोर्शन में से कॉमन लिया जा सकता है टू। तो ये टी की जो वैल्यू है, ये टी हम लोगों ने किस किसको माना था, y की पावर वन अपॉन एम को। तो इसकी वैल्यू कितनी निकल के आई हम लोगों के पास, x plus minus under root x square minus one. अब देखो y की power one upon m, y की और m की किसी भी वैल्यू के लिए हमेशा क्या होता है, पॉजिटिव। ये पॉजिटिव है इसलिए हम लोग यहाँ से सिर्फ प्लस वाली वैल्यू लेंगे। तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, y की power one upon m is equal to, सिर्फ हम प्लस वाली लेंगे, मतलब हम लिखेंगे इसको x plus under root x square minus one. तो अभी हम लोगों ने डिफ्रेंशिएशन किया नहीं है, अभी तक हम लोगों ने सिर्फ y की वैल्यू x की फॉर्म में कैलकुलेट की है, है ना। अब हम लोगों का डिफ्रेंशिएशन यहाँ पे हम लोग कर सकते हैं। तो डिफ्रेंशिएशन करने से पहले ये m को नीचे उतार लिया जाए। तो m को नीचे इसलिए उतार रहा हूँ क्योंकि देखो ये m पावर में जो सॉल्व करना है उसके अंदर कहीं पे भी नहीं है। तो अगर हम लोग m को नीचे उतारना चाहते हैं तो दोनों तरफ क्या लेंगे, log। तो ये कितना हो जाएगा, one upon m log y is equal to log x plus under root x square minus one, ऐसा लिखा जा सकता है। अब इसका डिफ्रेंशिएशन कर दो, differentiation with respect to x। तो x के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन करेंगे इस इक्वेशन का, तो हमारे पास जो है जो आएगा वो नीचे की तरफ हम लोग लिख देते हैं। तो देखो क्या आएगा, वन अपॉन एम तो वैसे का वैसा ही रहेगा, ओके, और लॉग वाई का कितना हो जाएगा वन अपॉन वाई, और वाई का लिखेंगे हम y one is equal to log का अगेन वन अपॉन पूरा का पूरा वो portion x plus under root x square minus one. अब x plus under root x square minus one का डिफ्रेंशिएशन करेंगे ऊपर की तरफ, तो ये कितना हो जाएगा one plus one upon two under root x square minus one, और एक्स स्क्वायर माइनस वन का कितना हो जाएगा टू एक्स, ठीक है। तो ये डिफ्रेंशिएशन है राइट हैंड साइड का पूरा का पूरा। अब इस राइट हैंड साइड को थोड़ा सा सॉल्व करते हैं हम लोग, तो राइट हैंड साइड को सॉल्व भी कर सकते हैं और एम को उधर ले जाते हैं हम ये वाले एम को, और जो वाई है वाई को भी उधर ले जा सकते हैं, पर यहीं रहने देते हैं। अभी देखो y one upon y is equal to लिखा जा सकता है एम। देखो ये टू से ये टू कट गया, अब अगर हम ऊपर एलसीएम लेंगे तो ये कितना हो जाएगा under root x square minus one plus x, ऊपर एलसीएम लिया हम लोगों ने तो ये आ गया। और एलसीएम वाला पोर्शन क्या था under root x square minus one, और जो पहले से टर्म है वो तो लिखनी पड़ेगी हम लोगों को x plus under root x square minus one. अब ये x plus under root x square minus one और ये पूरी की पूरी टर्म यहाँ पे कैंसिल हो गई। अब ये जो कैंसिल हो गया वो तो ठीक है, अब जो बचा उसको लिख देते हैं। तो हम लोगों के पास यहाँ पे रिमेनिंग कितना रहेगा वाई वन अपॉन वाई। अब ठीक है चलो y one upon y is equal to लिखा जा सकता है m into one upon under root x square minus one, one upon under root x square minus one. अब वाई को राइट हैंड साइड के अंदर मल्टीप्लाई कर दो और इस पूरी इक्वेशन का क्या कर दो, स्क्वायर कर दो। तो हम लोग इसको क्या लिख सकते हैं, देखो y one square under root नहीं लिखेंगे, स्क्वायर कर रहे हैं इसलिए x square minus one is equal to m का स्क्वायर वाई का स्क्वायर। अब इस इक्वेशन का बेफिक्र जो है डिफ्रेंशिएशन यहाँ पे हम लोग कर सकते हैं इजीली, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं है। तो इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो वाई वन स्क्वायर का पहले कर लेते हैं, तो ये कितना होगा टू वाई, और वाई वन का करेंगे तो कितना हो जाएगा वाई टू, और एक्स स्क्वायर माइनस वन को हम लोगों ने छोड़ दिया, प्लस अब वाई वन के स्क्वायर को छोड़ दो, एक्स स्क्वायर माइनस वन का करो तो ये कितना हो जाएगा two x is equal to m square तो कॉन्स्टेंट है, और वाई स्क्वायर का करेंगे तो कितना आएगा टू वाई, और वाई का करेंगे तो वाई वन। तो I think two y one सभी जगह से कॉमन आ रहा है और कैंसिल हो रहा है, टू वाई वन जो है कैंसिल हो रहा है कॉमन आके सब जगह से, तो क्या बचा y two x square minus one plus two y one common आ गया, तो यहाँ पे क्या बचा सिर्फ x y one is equal to m square y y, इतना सा। तो ये हम लोगों का आंसर है जो हम लोगों को पूछा हुआ था, उसका आंसर कितना है m square y. Okay simple है। तो देखो अब हम लोग स्टार्ट करेंगे एंथ डेरिवेटिव। एंथ डेरिवेटिव का मतलब क्या है, कोई भी एन वाई की वैल्यू दी हुई है हम लोगों को, एक बार डिफ्रेंशिएशन करने पे हम उसको वाई वन बोलते हैं, दो बार डिफ्रेंशिएशन करने पे हम उसको वाई टू बोलते हैं, तीन बार डिफ्रेंशिएशन करने पे हम लोग उसको बोलते हैं वाई थ्री। अब हम लोग इस तरह के क्वेश्चंस देखेंगे जिसके अंदर हम लोगों को वाई एन कैलकुलेट करना है। वाई एन मतलब इसको वैसे कंपेयर करो जैसे हम लोग ए पी जी पी में टी एन निकालते थे जनरल टर्म, उसी तरीके से जनरल डिफरेंशिएशन। मतलब अगर मैंने एक बार nth टाइम डिफरेंशिएशन निकाल लिया तो कोई तुम्हें six time seven time eight time पूछेगा तो तुम एन की value six seven eight simple सी यहाँ पे रख दोगे। तो देखो केस फर्स्ट है यहाँ पे हम लोगों के पास सबसे पहले y is equal to e की पावर ए एक्स प्लस बी। तो देखो इससे आंसर हम लोग यहाँ पे लिखेंगे, इससे वाई वन की वैल्यू है ना, वाई एन की वैल्यू, पर वो कैसे लिखेंगे एक बार डिफरेंशिएशन करके देखो सबसे पहले। तो ई की पावर एक्स का तो वही होता है, ई की power a x plus b. अब ए एक्स प्लस बी का करेंगे तो कितना आ जाएगा ए। चलो एक बार और डिफरेंशिएशन करो इसका, तो ये कितना हो जाएगा ए स्क्वायर ई की power a x plus b. एक बार और डिफरेंशिएशन करो चलो इसका, y three is equal to क्या हो जाएगा ए थ्री ई की पावर ए एक्स प्लस बी। तो देखो इसको कंपेयर करके तुम यहाँ से वाई एन लिख सकते हो आराम से, कोई दिक्कत नहीं है, ए की पावर एन ई की पावर ए एक्स प्लस बी। तो केस फर्स्ट से वाई एन की वैल्यू कितनी आ गई, ए की पावर एन ई की पावर ए एक्स प्लस बी। अब इसी तरीके से यहाँ पे इसका एक बार डिफरेंशिएशन करो तो ये वाई वन बराबर हम क्या लिख सकते हैं, देखो ए की पावर एक्स का डिफरेंशिएशन होता है ए की पावर एक्स लॉग ए, तो हम लिखेंगे इसको ए की power b x plus c into log a, और बी तो यहाँ पे मल्टीप्लाई होगा ही क्योंकि बी एक्स प्लस सी का भी हम लोग डिफरेंशिएशन करेंगे, तो ये कितना हो जाएगा बी और आगे आ जाएगा लॉग ए। चलो एक बार और डिफरेंशिएशन करो वाई टू बराबर, तो देखो बी लॉग ए तो अपनी जगह रहेगा और ए की power b x plus c का दोबारा से डिफरेंशिएशन हो जाएगा, तो वो क्या देगा अपने को बी ए की power b x plus c log a, तो ये हो जाएगा y two is equal to b square a की power b x plus c log a, एक और बार आएगा तो ये लॉग ए का क्या हो जाएगा whole square. Y one y two को कम मतलब देख के तुम वाई एन हमेशा लिख सकते हो, बी की पावर कितनी एन, वाई टू है तो बी स्क्वायर, वाई वन है तो बी, और वाई एन है तो ये एंथ टाइम डिफरेंशिएशन है तो क्या हो जाएगा बी की पावर ए इंटू लॉग ए का पावर एन और ए की पावर क्या हो जाएगा बी एक्स प्लस सी। अब देखो इससे रिलेटेड हम लोग एग्जाम्पल भी सॉल्व कर लेते हैं। सपोज करो हम लोगों को लेफ्ट हैंड साइड में जो है उससे रिलेटेड क्वेश्चन दिया हुआ है कि भाई y is equal to है e की power two minus three x है ना, वाई एन कैलकुलेट करके बताओ। तो वाई एन हम लोग लिख देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे हमारे पास ए की वैल्यू कितनी है माइनस थ्री और बी की वैल्यू कितनी है टू, तो y n is equal to लिखने में कोई परेशानी नहीं है। तो ये कितना हो जाएगा, आ, जो x का मल्टीपल है ए वो माइनस थ्री है, तो माइनस थ्री की पावर एन ई की power two minus three x is nth time differentiation of given equation. इसी तरीके से केस टू के अंदर भी हम लोग कुछ ना कुछ एग्जाम्पल क्रिएट कर सकते हैं। ओके, जैसे कि मान लो एक एग्जांपल यहाँ पे तुम्हें किसी ने बोला कि y जो है वो है एट की पावर x, अब है ना y n कैलकुलेट करके बताओ, तो y n is equal to क्या हो जाएगा, एट की पावर x तो हो गई सही है ना। अब यहाँ x का जो मल्टीपल है वो वन है, वन की पावर n तो वन होगा, पर इसके साथ क्या हो जाएगा log एट की पावर भी क्या हो जाएगा n। तो ये है nth टाइम डिफरेंशिएशन हम लोगों का जो टॉपिक है। अब इसी तरीके से आगे बढ़ते हैं। देखो यहाँ पे मैंने पहले से ही आंसर लिखे हुए हैं। अगर y बराबर sine a x plus b है तो y n बराबर क्या होगा, a की power n sine n pi by two plus a x plus b. अब ये कैसे होगा, तो देखो ये वाली जो इक्वेशन है इसका एक बार डिफ्रेंशिएशन करो तो y वन बराबर कितना होगा, साइन का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है cos, cos a x plus b. अब ए एक्स प्लस बी का करेंगे तो इंटू में क्या लिखना पड़ेगा हम लोगों को, ए। ओके कोई दिक्कत नहीं है। एक बार और डिफ्रेंशिएशन करो इसी इक्वेशन का, तो वाई टू बराबर कितना आएगा, कॉस का क्या लिखेंगे हम, माइनस साइन, तो हम इसको लिख सकते हैं minus sine a x plus b और इंटू ए तो है ही सही, एक और ए आएगा तो ये मिलके क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर हो जाएगा। अब है ना इसको ध्यान से देखो, अगर हम लोगों को इस वाले क्वेश्चन को दोबारा से साइन की ही फॉर्म में लिखना है, हम लोगों को इस इक्वेशन को जो है साइन की ही फॉर्म में लिखना है, जैसे पहले वाले को हम लोग लिख सकते थे, जैसे कि जैसे मान लो मेरा ये वाई वन आया तो इसको मैं ऐसा लिख सकता हूँ a sine pi by two plus theta, plus theta का मतलब है यहाँ पे ए एक्स प्लस बी, ठीक है। अब देखो यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं a square sine pi by two के साथ क्या मल्टीप्लाई कर दो टू, क्योंकि दो बार डिफ्रेंशिएशन किया है। अब देखो ये वही वैल्यू आ रही है क्या, टू पाई अपन टू कितना हो जाएगा pi, sine pi plus theta क्या होता है माइनस साइन थीटा, है ना। इसी तरीके से अगर हम वाई थ्री कैलकुलेट करना चाहें तो वाई थ्री भी हम लोगों को कैलकुलेशन हो जाएगा। तो इस तरीके से हम लोग वाई एन कैलकुलेट कर लेते हैं ना, तो वही कितना हो जाएगा हमारा ए की पावर एन, वाई टू है तो ए स्क्वायर, वाई वन है तो ए, वाई एन है तो क्या हो जाएगा ए की पावर एन। देखो यहाँ पर टू आ रहा है और यहाँ पे वन था, तो साइन के अंदर अब क्या हो जाएगा n pi by two plus a x plus b. इसी तरीके से देखो राइट हैंड साइड में भी हम लोग जो है फॉर्मूला डिराइव कर सकते हैं, क्योंकि y बराबर cos a x plus b है, तो एक बार डिफ्रेंशिएशन करोगे तो ये कितना बन जाएगा साइन में, फिर दोबारा डिफ्रेंशिएशन करोगे तो कॉस में। तो इसका nth टाइम डिफ्रेंशिएशन हम लोगों ने पहले से ही कैलकुलेशन करके रख लिया। तो ये जो फॉर्मूला है ये काम आएगा अब भी हम लोग आगे जो देखने वाले हैं उसमें। ये केस थ्री था, केस फर्स्ट में हम लोगों ने e की पावर ए एक्स प्लस बी देखा था, केस टू में हम लोगों ने देखा a raise to a x plus b. अब हम लोग देख रहे हैं sine a x plus b cos a x plus b. अब देखो ये हो गया हम लोगों के फॉर्मूला। अब इस फॉर्मूला को यूज करके हम लोग करते हैं क्वेश्चन सॉल्व। जैसे कि यहाँ पे हम लोगों को देखो एग्जाम्पल दिया हुआ है। आ, सबसे पहले जो है हमारे पास यहाँ पे क्या है, y बराबर साइन टू एक्स, y बराबर sine two x, then y n बताना है हम लोगों को। तो देखो अभी अभी हम लोगों ने जो फॉर्मूला पढ़ा है अगर मैं उसको अप्लाई यहाँ पे करना चाहूँ तो a की वैल्यू कितनी है, ए एक्स प्लस बी से कंपेयर करें तो टू, और जो b की वैल्यू है वो कितनी है जीरो। तो यहाँ से वाई एन लिखने में कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। वाई एन बराबर क्या होता है ए की पावर एन, मतलब ये क्या हो जाएगा टू की पावर एन Sine n pi by two, sine n pi by two plus a x plus b, मतलब वो कितना हो जाएगा सिर्फ टू एक्स, ठीक है। इसी तरीके से सेकंड नंबर का क्वेश्चन क्या है, y बराबर कॉस स्क्वायर एक्स। तो स्क्वायर के लिए हम लोगों ने nth derivative नहीं पढ़ा, तो सबसे पहले इस स्क्वायर को गायब करेंगे। तो स्क्वायर को गायब करने के लिए देखो हम लोगों ने एक फॉर्मूला पढ़ा था कॉस टू एक्स का इलेवंथ क्लास के अंदर, कॉस स्क्वायर एक्स की फॉर्म में। तो वो क्या होता था, two cos square x minus one. यहाँ से कॉस स्क्वायर एक्स की वैल्यू निकाल लो, तो कॉस स्क्वायर एक्स को हम लोग लिख सकते हैं one plus cos two x upon two. अब जो ये क्वेश्चन है, जो y की वैल्यू दी हुई है, तो ये y बराबर हमारा हो क्या जाएगा, one plus cos two x upon two, मतलब इसको लिखा जा सकता है one by two plus one by two into cos two x. अब ये वन बाई टू तो एक बार डिफ्रेंशिएशन करेंगे उसी में गायब हो जाएगा, तो सेकंड टाइम में तो अवेलेबल रहेगा ही नहीं। तो हम यहाँ से वाई एन लिख देते हैं, देखो डायरेक्टली, है ना, ये वाले वन बाई टू को इग्नोर कर दो, और ये जो है कांस्टेंट है, ये तो ऐसा का ऐसा ही रहेगा, ठीक है। अब cos a x plus b में ए बराबर टू है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए की पावर एन, मतलब टू की power n cos n pi by two plus a x plus b, a x कितना है यहाँ पे टू एक्स। तो ये हम लोगों का nth time differentiation है। अगर y बराबर कॉस स्क्वायर एक्स है तो हम nth time differentiation कर सकते हैं। अब एन की वैल्यू वन रख लो, टू रख लो, थ्री रख लो, ऐसे करके one time, two time, three time differentiation यहाँ पे कैलकुलेट किया जा सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है साइन की पावर फोर एक्स। अब साइन की पावर फोर एक्स को डिफरेंशिएशन करना है तो सबसे पहले इसको लीनियर इक्वेशन में चेंज करना पड़ेगा। तो हम इसको देखो क्या लिख सकते हैं, साइन स्क्वायर एक्स का होल स्क्वायर। अब साइन स्क्वायर एक्स को हम लोग और भी लीनियर में चेंज कर सकते हैं, क्योंकि हम लोग जानते हैं sine square x is equal to होता है one minus cos two x upon two, और ये पूरे का क्या है, होल स्क्वायर। अब नीचे जो वन बाई टू है ना उसका स्क्वायर करेंगे तो वो तो कितना हो जाएगा वन बाई फोर। ऐसे कैसे बाहर रहना तो उसको कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं है। और अंदर जो है वो कितना हो जाएगा one minus cos two x का whole square, one minus cos two x का होल स्क्वायर, तो वो कितना हो जाएगा वन का whole square plus cos two x का whole square minus two a b वाले फॉर्मूले से minus two cos two x. तो देखो ये यहाँ पे वन है, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे दिक्कत है कॉस स्क्वायर टू एक्स को। तो कॉस स्क्वायर टू एक्स को दोबारा से हम लोग किसमें चेंज करेंगे, लीनियर फॉर्मूले में। इस वन बाई फोर को अंदर ले जाओ तो ये कितना हो जाएगा one by four plus one by eight, और ये हो जाएगा वन प्लस कॉस कितना हो जाएगा ये four x, one plus cos four x minus two cos two x. अब इसका nth time differentiation लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है। ये वन बाई फोर तो पूरी तरीके से गायब हो जाएगा पहली डिफरेंशिएशन में। फॉर्मूला कहाँ कहाँ अप्लाई हो जाएगा, ये वन बाई एट को भी चाहो तो अंदर ले जा सकते हो ताकि डिफरेंशिएशन कर ले। तो देखो y बराबर क्या लिखा जा सकता है, वन बाई फोर plus one by eight plus one by eight into cos four x minus two cos two x. तो फॉर्मूला लगेगा बस लास्ट सेकंड और लास्ट में, तो हम यहाँ से वाई एन बराबर लिख सकते हैं। तो वन बाई फोर और वन बाई एट तो रिमूव हो जाएगा डिफ्रेंशिएशन करते ही, वन बाई एट कॉन्स्टेंट है, ऐसा का ऐसा ही रहेगा, कॉस के साथ मल्टीप्लाई है। अब फोर की पावर कितनी हो जाएगी एन, और हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं cos n pi by two plus four x minus तो है ही सही, और ये टू वैसा का वैसा ही रहेगा, कॉस टू एक्स है, ए बराबर टू है मतलब टू की power n cos n pi by two plus two x. तो गिवन जो था हम लोगों के पास साइन की पावर फोर एक्स, उसका एन टाइम डिफ्रेंशिएशन हम लोगों ने ये कैलकुलेट किया है। ओके, तो चलो, चलो और प्रैक्टिस करते हैं। मैं क्या करूँगा, ये एन टाइम डिफ्रेंशिएशन के मैक्सिमम क्वेश्चन की प्रैक्टिस यहीं करवा दूँगा लेक्चर के अंदर, ताकि क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन हो सकता है तुम्हें मिले ना, तो फिर दिक्कत ना हो इसलिए। तो देखो साइन थ्री एक्स है, तो यहाँ पे साइन की पावर थ्री एक्स है, अगर साइन की पावर फोर एक्स होता तो ऊपर हम लोगों ने मेथड देख लिया। तो देखो एक फॉर्मूला हम जानते हैं साइन थ्री एक्स का, sine three x equal to हम लोगों ने क्या पढ़ा था, three sine x minus four sine cube x, है ना। यहाँ से हम लोग वैल्यू निकालने वाले हैं साइन थ्री एक्स की। तो देखो हम लोग क्या लिख सकते हैं यहाँ से, फोर साइन क्यूब एक्स, अगर इसको मैं लेफ्ट में ले जाता हूँ बॉक्स वाले को और साइन थ्री एक्स को राइट में ले आते हैं, तो ये क्या हो जाएगा three sine x minus sine three x. इसका मतलब y हम लोगों को साइन क्यूब एक्स नहीं दिया हुआ, y is equal to हम लोगों को लिखा हुआ है three sine x minus sine three x. हो गया लीनियर में चेंज। अब इसका एन टाइम डिफ्रेंशिएशन कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आसानी से हो जाएगा। थ्री वैसा का वैसा ही रहेगा। अब यहाँ पे साइन एक्स है, मतलब a, a is equal to कितना है, वन दिया हुआ है, तो इसका डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा, वन की पावर एन मतलब वन, और sine n pi by two plus a x मतलब सिंपली एक्स माइनस, अब यहाँ पे थ्री है ए की जगह, तो ये क्या हो जाएगा थ्री की power n sine n pi by two plus three x. देखो ये जो मैं सिखा रहा हूँ इस लेक्चर के अंदर ही सीखते जाना है, है ना, क्योंकि हो सकता है इसकी प्रैक्टिस करने को तुम्हें कोई ज़्यादा क्वेश्चन मिले ना, बट कभी-कभी आते हैं ऐसे क्वेश्चन। अब देखो यहाँ पे है ना दो फंक्शन है, cos two x into cos four x, तो ऐसा भी हम लोगों ने एंथ टाइम डिफ्रेंशिएशन नहीं किया। तो ये जो मल्टीप्लीकेशन है पहले इसको एडिशन में चेंज करो ट्रिग्नोमेट्री लगा के, तो टू से मल्टीप्लाई डिवाइड कर लो सबसे पहले इसको। तो क्या करेंगे, one by two, two cos four x and sine two x. अब टू कॉस साइन किसका फॉर्मूला होता था, ये फॉर्मूला हो सकता है sine A plus B minus sine A minus A plus B का। तो ये one by two sine four x plus two x, तो ये तो हो जाएगा हमारा कितना six x minus sine four x minus two x, तो ये दोनों मिलके कितना हो जाएँगे टू एक्स। अब एक काम करो, ये जो वन बाई टू है उसको बाहर ही रहने दो या दोनों में मल्टीप्लाई करना है तो दोनों में मल्टीप्लाई कर दो, और पर वाई एन लिख देंगे हम आप लोग। तो चलो ये वन बाई टू अंदर चला गया, साइन सिक्स एक्स का हम क्या लिख देंगे, सिक्स की power n sine n pi by two plus six x, ठीक है।
इसी तरीके से ये वन बाई टू तो चलो बाहर ही है सबके साथ, माइनस टू की power x sine n pi by two plus two x. इससे आसान तो कुछ हो ही नहीं सकता। अगर हम लोगों ने एक बार nth time differentiation का फॉर्मूला बना दिया तो कितने भी क्वेश्चन बन जाए हम उस फॉर्मूले को बार बार अप्लाई करके एन टाइम डिफरेंशिएशन लिख सकते हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट फॉर्मूला पढ़ते हैं अब हम लोग, जो इंपॉर्टेंट है। देखो क्या लिखा हुआ है, अगर y की वैल्यू e की पावर x साइन b और बी एक्स प्लस सी दिखा है तो हम लोग differentiation nth time differentiation calculate कर सकते हैं। इससे पहले मैंने तुम लोगों को कैलकुलेट करके बताया है। एक बार वन टाइम डिफरेंशिएशन करो, फिर टू टाइम डिफरेंशिएशन करो, ऐसे करते रहो, फिर उसको क्या बना दो जनरल। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, a square plus b square की पावर एन बाई टू, देखो a square plus b square की पावर एन बाई टू, ई की power x sine b x plus c plus n phi, जहाँ पे फाइव की वैल्यू कितनी है tan inverse b upon a। अगर साइन की जगह कॉस है तो यहाँ पे भी क्या हो जाएगा कॉस, और बाकी कुछ भी चेंज इसके अंदर होगा नहीं। तो चलो इससे रिलेटेड भी कुछ ना कुछ एग्जाम्पल हम लोग यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं। तो पहला वाला क्वेश्चन साइन से रिलेटेड है, है ना। तो यहाँ पे ऊपर वाले फॉर्मूले से ए और बी और सी की वैल्यू निकालो। तो ए बराबर कितना है बी थ्री, और बी बराबर कितना है फोर, और सी यहाँ पे है नहीं, सी यहाँ पे नहीं है मतलब यहाँ पे बी एक्स प्लस कुछ है नहीं। तो अब ये फॉर्मूले में अप्लाई कर दो, तो वाई एन हम लोग यहाँ पे फॉर्मूले से लिख सकते हैं। वाई एन की वैल्यू कितनी हो जाती है a square plus b square, मतलब नाइन प्लस सिक्सटीन की होल पावर हम लोग लिख सकते हैं एन बाई टू, ओके। फिर हो जाता है फॉर्मूला ई की पावर वही ई की पावर थ्री एक्स, फिर यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं sine b x plus c plus n five, तो ये कितना हो जाएगा four x plus zero plus five, और फाइव की तो वैल्यू पता ही है, है ना। तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव की power n by two, twenty five की पावर एन बाई टू मतलब फाइव की पावर एन, ई की power three x sine four x plus five, where five की वैल्यू अभी अभी हम लोगों ने देखी कि फाइव की वैल्यू कितनी होती है, देखो tan inverse b upon a, तो फाइव बराबर क्या लिखा जा सकता है tan inverse b upon a, और बी की वैल्यू और ए की वैल्यू तो हम लोगों को पता ही है, तो ये कितना हो जाएगा tan inverse four by three, okay. तो इसी तरीके से कॉस का भी एक एग्जाम्पल हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। ओके, यहाँ पे कॉस का नहीं साइन का ही है, पर ये स्क्वायर में है, तो इस स्क्वायर को चेंज करना पड़ेगा पहले, सबसे पहले हम लोगों को, है ना। तो ये कॉस में ही कन्वर्ट होगा, ई की पावर थ्री एक्स, तो साइन स्क्वायर एक्स को हम लोग कॉस की टर्म में क्या लिख सकते हैं one minus cos two x upon two. ऐसा इसलिए हम कर रहे हैं क्योंकि यहाँ स्क्वायर है तो उसके लिए फॉर्मूला नहीं है, यहाँ पे लीनियर होना चाहिए कुछ, अंदर फोर एक्स टू एक्स कुछ भी हो उससे कोई दिक्कत नहीं है। तो देखो y बराबर क्या हो जाएगा सिंपली ई की power three x upon two minus e की power three x cos two x. अब देखो यहाँ पे दो तरह के केस वाले फंक्शन एक साथ लिखे हुए हैं, तो हम उसका एक ही बार में आंसर लिखेंगे। वाई एन बराबर क्या हो जाएगा थ्री की पावर एन ई की power three x upon two, और अगला हो जाएगा माइनस वन बाई टू, ये वन बाई टू यहाँ पे लिखना चाहिए था हम लोगों को वन बाई टू, और आगे हो जाएगा कितना थ्री प्लस फोर, थ्री का स्क्वायर मतलब नाइन नाइन प्लस फोर मतलब हो जाएगा थर्टीन की पावर एन बाई टू ई की पावर एक्स मतलब ई की पावर थ्री एक्स और cos two x plus five five ही नहीं एन फाइव कितना होता है फॉर्मूले में? एन फाइव यहाँ पे भी हम लोगों को क्या लिखना चाहिए? एन फाइव फॉर्मूले के अकॉर्डिंग तो ये इतना सा आंसर है, कोई गड़बड़ इसके अंदर नहीं है। ओके तो ये एन टाइम Differentiation हो गया केस फोर का। अब केस फाइव देखो, ये जो y बराबर one upon a x plus b है, इसका एक बार Differentiation करोगे तो नीचे स्क्वायर बनेगा, फिर ऐसे ऐसे पावर बढ़ती जाएगी। एक बार यहाँ पे कितनी पावर है अभी? वन टाइम अगर वाई वन निकालेंगे तो टू हो जाएगा। तो सिंपली वाई एन में कितनी आएगा? एन प्लस वन और ऊपर भी नंबर बढ़ते जाएँगे बढ़ते जाएँगे। तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा? माइनस वन की पावर एन ए की power n n factorial upon a x plus b की पावर एन प्लस वन अब इस फॉर्मूले को ध्यान में रखते हुए इस क्वेश्चन को यहाँ पे हम लोग देखो सॉल्व करते हैं, ठीक है? तो यहाँ पे हम लोगों को देखो वाई एन निकालना है इस क्वेश्चन के अंदर। तो इस क्वेश्चन को अगर मैं ऊपर से कंपेयर कराऊँ तो ए बराबर मुझे यहाँ कितना दिखेगा? टू और बी की वैल्यू कितनी है? थ्री तो बस फॉर्मूला लगा दो। वाई एन बराबर क्या हो जाएगा? माइनस वन की पावर एन ए की पावर एन मतलब टू की power n n factorial divide by a x plus b मतलब टू एक्स प्लस थ्री की power n plus one okay तो अगर वन अपॉन लीनियर फ़ंक्शन है तो इस तरीके से हम लोग उसका जो है आंसर लिख सकते हैं। अब देखो एक एग्जांपल y बराबर क्या लिखा हुआ है? नीचे है ना लीनियर नहीं है और फॉर्मूला हम लोगों ने लीनियर का पढ़ा है तो हम लोगों को इसको लीनियर में चेंज करना होगा। तो सबसे पहले नीचे a square minus b square का फॉर्मूला लगा दो, ये क्या हो जाएगा? X minus a into x plus a अब देखो ऊपर और नीचे है ना, हम लोगों को लीनियर ही बनाना है। तो लीनियर बनाने के लिए देखो हम लोग क्या कर सकते हैं यहाँ पे x minus a into x plus a तो यहाँ पे एक पार्शियल फ्रैक्शन करके कुछ मेथड होता है, वो हम लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो जैसे कि सपोज़ करो मैंने ऊपर लिख दिया x प्लस ए यहाँ पे लिख दिया मैंने x प्लस ए और माइनस कर देता हूँ मैं x माइनस ए और डिवाइड में लिख देते हैं हम, ऐसे ही जुगाड़ कर रहे हैं x minus a into x plus a तो देखें ऐसा करने से क्या हो एक्स से एक्स कट गया, ऊपर टू ए एक्स्ट्रा आ रहा है। टू एक्स्ट्रा हो रहा है तो अपन क्या कर देते हैं, इसको वन अपॉइंट टू ए बना देते हैं। अब यहाँ पे सेपरेट कर दो इसको तो सेपरेट करोगे तो कितना आएगा? One upon x plus a upon ये तो कट जाएगा तो यहाँ पे आएगा x minus a minus one upon x plus a. अब यहाँ पे तुमने सक्सेसफुली इसको किसमें चेंज कर दिया? लीनियर फॉर्म में चेंज कर दिया। तो इसका भी फॉर्मूला अप्लाई किया जा सकता है, किया जा सकता है और इसका भी फॉर्मूला अप्लाई किया जा सकता है यहाँ पे। तो हम इस क्वेश्चन के अंदर वाई एन लिख पाएँगे अब आराम से। तो वाई एन बराबर कितना हो जाएगा हमारा? सबसे पहले वन अपॉइंट टू है तो वहीं का भी है और माइनस वन की पावर एन दोनों में आएगा तो उसको कॉमन ले लो और एन फैक्टोरियल भी दोनों में आएगा। अब अंदर की तरफ़ जो बचा वो लिख दो तो ये कितना हो जाएगा? One upon x minus a की power n plus one minus one upon एक्स प्लस ए की power n plus one, this is the answer. मतलब ये हो गया हमारा nth time differentiation. तो मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप इसके अंदर पहली है, इससे इसको इसमें चेंज करना। देखो हम लोगों ने ऊपर x plus है x माइनस ए लिख दिया, तो ऊपर टू है तो टू ए से उसको दोबारा डिवाइड कर देंगे तो इक्वेशन तो वही रहेगी ना, इस तरीके से। अब देखो ये एक बार JEE में आया हुआ क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, इसको भी हम लोगों को ट्राई कर लेना चाहिए। तो देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, one upon two r square, tan inverse one upon two r square. देखें इसको अगर मान लो मैं टू से मल्टीप्लाई डिवाइड करता हूँ ऊपर, है ना, तरीका सीखना है इस क्वेश्चन का, sigma r is equal to one से एन, मुझे ना tan inverse x plus tan inverse y का फॉर्मूला बनाना है। तो देखो मैं क्या करता हूँ, इसको सबसे पहले टू से मल्टीप्लाई डिवाइड करता हूँ, तो ये टू हो जाएगा और नीचे क्या हो जाएगा फोर आर स्क्वायर. अब देखो फोर आर स्क्वायर तो है, ठीक है। अब हम इसको थोड़ा बहुत फैक्टराइज करते हैं, थोड़ा मतलब फॉर्मूला जैसा बनाते हैं। आर इज इक्वल टू क्या, वन से एन टेन इनवर्स, ऊपर जो टू है उसको चलो एक बार टू ही रहने दो, और ये फोर आर स्क्वायर को देखो हम क्या लिख सकते हैं, one plus four r square minus one, minus one से प्लस वन कट रहा है तो अभी ये वही है। अब इसके थोड़ा फैक्टर बनाना जरा, तो वाई बराबर क्या लिखा जा सकता है, summation r is equal to one से एन। ये थोड़ा एडवांस लेवल का क्वेश्चन है, बट समझने की कोशिश करना। देखो नीचे क्या खिचड़ी पक रही है, नीचे अगर हम फैक्टर बना देंगे यहाँ पे a square minus b square, तो इसको क्या लिखा जा सकता है, two r minus one into two r plus one. Formula याद आ रहा है, tan inverse a plus tan inverse b का, या फिर tan inverse a minus tan inverse b का क्या होता है, tan inverse a minus b upon one plus a b. तो अगर ये ए बी है तो ऊपर ए माइनस बी होना चाहिए, तो एक बार लिख के तो देखो, two r plus one minus two r minus one. अब देखो टू आर से टू आर कट जाएगा, ऊपर टू बचेगा जो पहले से ही था। अब इसको देख के तो तुम्हारे दिमाग में फॉर्मूला क्रिएट हो ही जाना चाहिए, और वो फॉर्मूला क्या क्रिएट होना चाहिए, देखो y बराबर क्या लिखा जा सकता है अब इसको, sigma r is equal to one से n tan inverse two r plus one minus tan inverse, sigma के अंदर ही चल रहा है ये, tan inverse two r minus one. अब आर की वैल्यू वन से लेकर थ्री तक और इस तरीके से वैल्यू पुट करते जाओ। तो देखो जो ये y है वो आएगा कितना, एक बार क्या रख दो टू आर प्लस वन में, चलो ऊपर ही लिख देते हैं नहीं तो फिर नीचे दिखेगा नहीं फिर। यहाँ पे अब हम लोग y की वैल्यू रखना स्टार्ट करते हैं। देखो तो y is equal to क्या लिख सकते हैं, सबसे पहले r बराबर वन रखेंगे तो tan inverse three minus tan inverse one. अब r बराबर टू रख दो तो ये क्या हो जाएगा, tan inverse five minus tan inverse three. फिर आगे बढ़ेंगे तो क्या हो जाएगा, tan inverse seven.
minus tan inverse five. अब बिल्कुल एन रख दो लास्ट में इस तरीके से, तो एन रखेंगे तो क्या हो जाएगा, tan inverse two n plus one minus tan inverse two n minus one. अब देखो ये सब कट हो रहा है, मतलब ये सब एडिशन में है ना, ये सब के सब किसमें है, प्लस में है। तो अगर ये प्लस में है तो देखो ये किस तरीके से ऐसे मतलब यूँ कट कटता हुआ जा रहा है पूरा का पूरा ऐसे क्रॉस में, ये कैंसिल हो गए, ये कैंसिल हो गए, ये कैंसिल हो जाएँगे, फिर इस तरीके से ये कैंसिल हो जाएगा। तो बचेगा क्या, एक तो टेन इनवर्स वन और एक बिल्कुल लास्ट वाले का पहला वाला टर्म। तो हमारा जो y है वो फाइनली सिग्मा लगाने के बाद जो रिमेनिंग रहा वो क्या लिख सकते हैं हम उसको, tan inverse two n plus one minus tan inverse one. अब हम लोगों को इस वाले क्वेश्चन का डिफरेंशिएशन निकालना था एन के रेस्पेक्ट में, है ना। यहाँ पे ये x नहीं था, अगर x होता तो आंसर कितना हो जाता, जीरो हो जाता। यहाँ पे dy upon d n हम लोगों को कैलकुलेट करना था। अब dy upon d n calculate करना है तो एन के रेस्पेक्ट में यहाँ पे डिफरेंशिएशन कर लो सिंपली। तो एन के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन करेंगे तो क्या आएगा, d y upon d n is equal to tan inverse क्या क्या होता है, one upon one plus x का स्क्वायर, मतलब टू एन प्लस वन का होल स्क्वायर। अब टू एन प्लस वन का करेंगे तो कितना हो जाएगा ऊपर, इंटू टू माइनस जीरो, तो इसका फाइनली आंसर कितना हो जाएगा, two upon one plus two n plus one का होल स्क्वायर। ठीक है, तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। इसके अंदर हम लोगों ने कुछ एक्स्ट्रा कंसेप्ट लगाया इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। ओके, अब देखो यहाँ पे भी फॉर्मूला क्रिएट किया जा सकता है क्या, तो बिल्कुल किया जा सकता है। जैसे मान लो हम लोगों को दिया हुआ है y बराबर log a x plus b, तो हम y n की वैल्यू लिख सकते हैं। ठीक है, तो y n की वैल्यू लिख सकते हैं, y one y two y three निकाल के देख लो, सेटिस्फाई हो रहा होगा। अब इससे रिलेटेड एक एग्जाम्पल हो जाए, जैसे कि सपोज करो हम लोगों को किसी ने बोला y is equal to है log x square minus four, अब इसका y n निकालो, क्या निकालो, y n। अब हमने तो यहाँ लीनियर देखा है और यहाँ क्या है, क्वाड्रेटिक, तो कोई दिक्कत नहीं है, इसको पहले फैक्टराइज कर लो। तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, log x minus two into x plus two, तो ये हो जाएगा log में log x minus two plus log x plus two. अब बिंदास ऊपर वाला फॉर्मूला यहाँ पे लगा दो दोनों के, दोनों के लिए, तो y n हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं, देखो माइनस वन की पावर एन माइनस वन, अब माइनस वन की पावर एन माइनस वन दोनों में से कॉमन ले ली जाए, और वन की पावर एन भी दोनों में से क्या ले लिया जाए, कॉमन, और even n minus one factorial भी दोनों में आएगा ही सही। ठीक है, तो बस जो अलग अलग पोर्शन है वो लिख देते हैं। तो इधर क्या आ जाएगा, एक्स माइनस टू की power n minus one upon x minus one x plus two की पावर यहाँ पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, एन। देखो ये वाला पोर्शन, ये वाला पोर्शन और ये एन माइनस वन फैक्टोरियल हम लोगों ने क्या ले लिया था इसके अंदर, कॉमन। तो ये था भाई nth time differentiation, है ना, ये भी एक डिफरेंशिएशन का ही पोर्शन था।